आज की वीडियो इस बारे में है कि जब हम घर बना लेते हैं तो Ghar Me Cracks क्यों देखने मिलते हैं, क्रैक्स आते क्यों हैं, उनको ठीक कैसे किया जाए। तो सबसे पहले बात करते हैं कि कौन से क्रैक्स नुकसानदेह होते हैं और कौन से क्रैक्स नुकसानदेह नहीं होते। ये डिपेंड करता है क्रैक की विड्थ के ऊपर, यानी कि क्रैक कितना चौड़ा है। आमतौर पे क्रैक की चौड़ाई को मिलीमीटर में गेज किया जाता है। क्रैक्स आमतौर पे एक एम एम से या एक एम एम से भी कम से स्टार्ट होते हैं और दस एम एम तक भी जाते हैं। अभी जैसे ये सामने आप क्रैक देख रहे हैं, ये तकरीबन एक मिलीमीटर से भी कम है, तो क्या ये ख़तरनाक है आपके घर के लिए या नहीं? तो सबसे पहले ये बात याद रख लें कि अगर आपका क्रैक तीन एम एम से कम है चौड़ाई में तो वो नुकसानदेह नहीं है आपके घर के लिए। तो ऐसा क्रैक देखने में तो बुरा लग सकता है, लेकिन वो स्ट्रक्चरल सेफ्टी के हिसाब से नुकसानदेह नहीं है। आपको सिंपल ये करना है कि एक केमिकल मैं आगे जाके वीडियो में आपको बताने वाला हूँ, वो आप ऐसे क्रैक में फिल कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके घर में आने वाले क्रैक की चौड़ाई चार मिलीमीटर से ज़्यादा है तो वो नुकसानदेह हो सकता है। तो मैंने आपको ये तो बता दिया कि कितनी चौड़ाई वाले क्रैक्स नुकसानदेह होते हैं और कितने वाले स्ट्रक्चरली नुकसानदेह नहीं होते। अब हम बात करते हैं कि क्रैक्स आते किन वजह से हैं, क्योंकि ये आपको पता होगा तो उन वजहों का आप ख्याल रखेंगे और आपके क्रैक्स नहीं आएंगे। तो सबसे पहली वजह ये होती है कि चुनाई करते हुए और प्लास्टर करते हुए जो मसाला बनाया जाता है उसमें सीमेंट की मिकदार कम रखी जाती है, यानी कि मसाला सही नहीं होता। दूसरी वजह ये होती है कि आपने जो रेत इस्तेमाल की है चुनाई करते हुए या प्लास्टर करते हुए, वो रेत अच्छी नहीं थी, उसमें मट्टी थी, क्योंकि अगर मट्टी होती है रेत में तो फिर भी क्रैक्स आ जाते हैं। याद रखें, रेत दो तरह की होती है, एक लॉरेंसपुर की रेत पाकिस्तान में इस्तेमाल होती है और एक गाजी की रेत इस्तेमाल होती है। गाजी की रेत लॉरेंसपुर वाली रेत से पतली होती है, यानी उसके दाने छोटे होते हैं। लॉरेंसपुर वाली रेत लेंटर में इस्तेमाल होती है, कंक्रीट में इस्तेमाल होती है, जबकि गाजी की रेत प्लस्तर में इस्तेमाल की जाती है। तो ख्याल रखें कि अच्छी क्वालिटी की रेत का इस्तेमाल करें। और तीसरी वजह क्रैक्स आने की ये होती है कि श्रिंकेज हो जाती है, यानी कि क्यूरिंग आपने सही नहीं की। क्यूरिंग का मतलब है कि आपने चुनाई करके या प्लस्तर करके उसको पानी सही तरह नहीं लगाया, तो पानी ना लगाने की वजह से भी जो केमिकल प्रोसेस होता है जिससे सीमेंट सॉलिड होता है और वो एक हीट बेस्ड प्रोसेस होता है, उससे पानी उड़ जाता है और क्रैक्स आ जाते हैं, उससे श्रिंकेज हो जाती है, मसाला सुकड़ता है और क्रैक्स आ जाते हैं। ऐसे क्रैक्स तो बहुत ही ज़्यादा कॉमन है, आपको अक्सर प्लस्तर हुई हुई सतहों के ऊपर नज़र आएंगे और उनकी वजह यही होती है कि प्लस्तर करके उसको पानी सही तरह से नहीं लगाया जाता। ये ज़्यादा गहरे क्रैक्स या ज़्यादा चौड़े क्रैक्स नहीं होते, ऐसे स्पाइडर का जाला सा आपको नज़र आता है और ये आपको आमतौर पे छत की पर्दियों में आप देखें आपको नज़र आ जाएगा। कोई भी ऐसी जगह जिधर आपने प्लस्तर करने के बाद सही मोटा पेंट नहीं किया, वहाँ पर आपको नज़र आ जाएंगे ये क्रैक्स। तो ये ख़तरनाक नहीं होते, लेकिन इनको अवॉइड करने का तरीका ये होता है ज़्यादा से ज़्यादा कि आप प्लस्तर करके अच्छी तरह पानी लगाएं। सही ख़तरनाक क्रैक्स की बात तो मैं अभी करने ही वाला हूँ, लेकिन उससे पहले ये आप देख लें कि अगर इस तरह के क्रैक्स हैं आपके घर में तो ज़्यादा डरने की ज़रूरत नहीं है। तीन मिलीमीटर से छोटे क्रैक्स के बारे में आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। तो अब मैं बात करता हूँ कि सबसे ख़तरनाक किस किस्म के क्रैक्स होते हैं। सबसे ख़तरनाक क्रैक्स वो होते हैं जो डायगनल आपने देखे होंगे, शायद कभी नज़र आ ही जाते हैं। इस तरह के क्रैक्स ख़ास तौर पे ऐसे स्टेप्स की शक्ल में आपको नज़र आते हैं, जैसे एक स्टेप आगे जा रहा होता है, फिर नीचे जा रहा होता है, फिर आगे जा रहा होता है, फिर नीचे जा रहा होता है। साफ पता चल रहा होता है कि दीवार का एक हिस्सा अलग हो चुका है और दूसरा हिस्सा अलग हो चुका है, सिर्फ क्योंकि एक दीवार थी पहले, इस वजह से वो साथ जुड़े हुए हैं, अदरवाइज वो दो अलग हिस्से बन चुके हैं। मतलब ज़रा सा उसको धक्का लगेगा या ज़लज़ला आएगा तो वो गिर जाएगा। इस तरह के क्रैक को ख़तरनाक समझने का पहला तरीका ये होता है कि आप इसकी विड्थ देखें तो ये सिक्स मिलीमीटर से ज़्यादा होती है। आमतौर पे छः से दस मिलीमीटर तक इसकी विड्थ होती है। ऐसे क्रैक्स स्टेप की शक्ल में होते हैं और आमतौर पे दीवार की बेस तक जाते होते हैं कि पता चल रहा होता है कि हिस्सा नीचे तक अलग हो चुका हुआ है। ऐसे क्रैक की पहली वजह ये होती है कि सेटलमेंट हो चुकी है, यानी कि नीचे की मट्टी, जो आपके घर के नीचे की मट्टी है, वो बैठ चुकी है। तो सेटलमेंट होने की वजह से ऐसे क्रैक्स हो जाते हैं। तो आपने ऐसे क्रैक्स को अवॉइड करने के लिए तीन काम मस्ट करने हैं। एक ये कि जब आप घर बनाना शुरू करें उससे पहले जब मट्टी की भराई होती है उसको अच्छी तरह से कॉम्पैक्ट आपने कंपैक्टर मशीन के साथ करवाना है, ताकि मट्टी मैक्सिमम जितना आप बिठा सकते हैं उसको घर बनाने से पहले ही बिठा दें। उस वक्त उसको बिठा देना सही है, बजाय इसके कि घर एक दफ़ा बन जाए उसके बाद मट्टी बैठे। दूसरी आपने जो प्रोटेक्शन करनी है वो ये है कि आपने पूरे घर के नीचे प्लिंथ बीम बिछानी है। उससे ये होगा कि पूरा घर एक हमवार सतह से शुरू होगा। प्लिंथ बीम तो होती भी कंक्रीट की है, तो कंक्रीट का टूटना काफ़ी मुश्किल होता है बनिस्बत चुनाई की दीवारों के। तो जब आप प्लिंथ बीम पूरे घर के नीचे प्रोवाइड कर देंगे तो सारी दीवारें शुरू भी एक लेवल से होंगी, और दूसरा एक बहुत अच्छा काम ये हो जाएगा कि घर की वाटर प्रूफिंग अच्छे से हो जाएगी, क्योंकि प्लिंथ बीम ज़ेर ज़मीन मट्टी को चुनाई वाली दीवारों में जाने से रोकती है। तो अगर आपके घर में भी सिक्स मिलीमीटर से ज़्यादा वाला डायगोनल क्रैक आ चुका है तो सबसे अच्छा तो ये है कि क्रैक के लिए कोई कंसल्टेंट अगर आपको मिल जाता है आपके एरिया में तो बहुत अच्छी बात है, उसी से आप मशवरा करें कि किस तरह से इस क्रैक को ठीक किया जाए। लेकिन मैं आपको एक सस्ता सोल्यूशन बता देता हूँ जिसको लोग फॉलो करते हैं। तो एक केमिकल आता है डॉक्टर फिक्सिट के नाम से, उसका एक एक्स पेस्ट होता है और एक श्रिंकेज बेस्ड होता है। तो डॉक्टर फिक्सिट का एक एक्स पेस्ट केमिकल होता है, बाहर के मुल्कों में भी मिलता है, वॉल पुट्टी की तरह होता है, उसको क्रैक में फिल कर देते हैं। उसका तरीका ये होता है कि जहाँ पर फिल करना होता है वहाँ से क्रैक्स को थोड़ा थोड़ा और छेद लेते हैं, यानी ग्राइंडर मार के या अच्छी तरह से रेग मार मार के जो कुछ उतरता है उसको उतार लेते हैं और उसमें डॉक्टर फिक्सिट रेडीमेड पेस्ट होता है उसको फिलअप कर देते हैं। चार से छः घंटे के लिए छोड़ देते हैं। जब वो सूख जाता है तो एक दूसरी लेयर लगाते हैं ताकि पूरी तरह से अच्छी तरह तक अंदर क्रैक में वो फिल हो जाए और बाहर से भी सिर्फ वो आपको नीचे वाली दीवार नज़र आए, एक्स पेस्ट नज़र आए और उसके बाद ऊपर वाली दीवार नज़र आए। तो उसको अच्छी तरह दोबारा से भर के एक लेवल कर देते हैं, स्क्रैपर के साथ पूरी दीवार के साथ फ्लश कर देते हैं और फिर उसको चार से छः घंटे के लिए छोड़ देते हैं, तो वो बिल्कुल सख्त हो जाता है। तो ये अगर आपको मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है। सिलिकॉनर बता रहा हूँ, ये आप ना सिर्फ वर्टिकल सतहों पर यूज़ कर सकते हैं जैसे दीवार होती है, बल्कि हॉरिजॉन्टल जैसे छत होती है, आप ऊपर अपने छत पर जाएं, वहाँ पर देखें आपको लाजमी क्रैक्स मिलेंगे।
अगर आपने चिप्स नहीं करवाई, खाली अगर कंक्रीट की छत है तो आपको लाजमी उसमें क्रैक्स मिलेंगे। उसमें आपको डॉक्टर फिक्सिट फिल करना चाहिए। उससे होगा ये कि आपके पानी नीचे आने के चांसेस कम से कम हो जाएंगे। दूसरा ये कि अगर आपने चिप्स वगैरह भी डाल दी है तो उसमें भी आपको क्रैक्स नज़र आते हैं अक्सर, ख़ास तौर पे वो जगह जहाँ पर बीच में शीशा डला होता है तो शीशे और चिप्स के बीच में गैप्स होते हैं तो वहाँ से भी पानी नीचे आता है, तो वहाँ पर भी आप इसको फिल कर सकते हैं। और अगर टाइलें हैं, टाइलें आपने लगवाई हुई हैं छत पे, तो उनके बीच में आप वाइट सीमेंट उसकी दर्जों में फिल कर दें। चलें, ये तो मैंने आपको एक लोकल सोल्यूशन बता दिया डायगनल और ख़तरनाक क्रैक्स को डील करने का। एक और तरह के क्रैक्स वो होते हैं जो सीधे सीधे होते हैं। ऐसे क्रैक्स आमतौर पर वहाँ देखे जाते हैं जहाँ पर कंक्रीट एलिमेंट्स चुनाई के साथ मिल रहे होते हैं। जैसे एक कॉलम हो कंक्रीट का, उसके साथ जब आपने दीवार शुरू की तो वहाँ पर आपको क्रैक नज़र आ जाएगा। तो ऐसे क्रैक्स वर्टिकल होते हैं और ये ख़तरनाक नहीं होते। ये सिर्फ और सिर्फ इस वजह से होते हैं कि एक एलिमेंट एक डिफरेंट मटेरियल का है, दूसरा एक डिफरेंट मटेरियल का है, स्ट्रक्चरल एलिमेंट्स उनके बीच में ये क्रैक्स आते हैं। तो इस तरह के क्रैक्स को भी अवॉइड करने का तरीका है और अगर आपके घर में आ गए हैं तब भी आप उनको ठीक कर सकते हैं। तो इस तरह के क्रैक्स के ऊपर आप जाली लगाते हैं, उसको मुर्गा जाली जाली कहते हैं या वायर मैश कहते हैं। वो आप क्रैक के दोनों तरफ तीन तीन इंच लगा दें, मतलब छः इंच की वो जाली की पट्टी होती है, वो आप क्रैक्स के ऊपर लगा देंगे। अगर तो।